नमस्कार, स्वागत है आपका Smart Business Plus YouTube परिवार में। मैं दीपक कुमार हाजिर हूं आपके सामने खेती किसानी की एक और नई जानकारी लेकर। किसान भाइयों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं बहुत ही स्वस्थ और मस्त होंगे आप। और इस वीडियो में हम सीखेंगे टमाटर की जैविक खेती करने के बारे में, जो कि कम समय में कम ज़मीन से लाखों रुपए कैसे कमा सकते हैं, ये आइडिया भी आप प्राप्त कर पाएंगे। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए सबसे पहले टमाटर के बारे में बात कर लेते हैं। तो आपके लिए एक छोटी सी जानकारी देना चाहते हैं टमाटर की खेती में आगे बढ़ने से पहले कि लगातार टमाटर की खेती में इस्तेमाल किए जाने वाले रासायनिक और उर्वरक की वजह से इसके फलों की गुणवत्ता में काफ़ी कमी आई है और पौधों की देखभाल में भी खर्चा ज़्यादा आने लगा है, जिस कारण से हमारे किसान भाई टमाटर की खेती को धीरे-धीरे छोड़ने लगे हैं। लेकिन हम आपके लिए जो खेती बता रहे हैं वो जैविक तरीके से बता रहे हैं, तो इसमें जो आपकी कॉस्ट आएगी, लागत आएगी, वो बहुत ही कम मात्रा में आएगी। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं उपयुक्त मिट्टी कैसी होना चाहिए। टमाटर की खेती करने के लिए अच्छी जल निकासी वाली दोमट मिट्टी उपयुक्त होती है। दोमट मिट्टी के अलावा इसकी खेती और भी कई तरीके से की जा सकती है या अन्य भूमियों में भी उगाई जा सकती है। जिस भूमि में पोषक तत्व उचित मात्रा में है तो उस मिट्टी में भी कर सकते हैं, या फिर जिस मिट्टी का पीएच मान 6 से 7 के बीच में हो तो उस मिट्टी में भी आप टमाटर की खेती कर सकते हैं। और आपके लिए एक बात और बता दें कि यदि आपने अपने खेतों में अधिक मात्रा में रासायनिक या पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल किया है तो आपकी भूमि का पीएच मान में भी गड़बड़ हो चुकी है और उसका पीएच मान बढ़ चुका है, जिस वजह से आपकी मिट्टी अब उपजाऊ नहीं रही और उसमें प्रोडक्शन धीरे-धीरे कम होने लगा है। यदि आप जैविक खेती करेंगे तो आपकी मिट्टी में सुधार आएगा, आपकी मिट्टी फिर से सोना उगलने लगेगी। जो कहावत पहले थी वो आज फिर से शुरुआत हो सकती है यदि आप orgainic Farming करेंगे तो, और आपको प्रोडक्शन भी अच्छा मिलने लगेगा। बात करें टमाटर की खेती करने के लिए जलवायु और तापमान कैसा होना चाहिए। टमाटर की खेती करने के लिए सामान्य तौर पर मौसम सबसे उपयुक्त होता है। यदि मौसम सही रहा तो आपकी खेती अच्छे से रहेगी और मौसम में परिवर्तन हुआ तो आपका सिस्टम भी गड़बड़ा जाएगा और प्रोडक्शन में काफ़ी दिक्कत आएगी और वो प्रोडक्शन नहीं मिल पाएगा जिसकी आप उपेक्षा करते हैं। तो सर्दियों में जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि दिसंबर महीने में आप टमाटर की खेती कर सकते हैं, तो आपको अभी नर्सरी डालना होगी। और आपके लिए ज्ञात होगा कि टमाटर की नर्सरी 45 से 50 दिन में तैयार होती है, तो लगभग लगभग आपकी 75 परसेंट सर्दियां निकल चुकी होगी जब तक आपकी नर्सरी तैयार होगी। और आपके लिए बता दें कि टमाटर की फसल में पाला पड़ने पर भी काफ़ी हद तक नुकसान होता है। तो अभी आप नर्सरी तैयार कर रहे हैं और नर्सरी को सुरक्षित कर लिया आपने एक छोटी सी जगह में, तो आने वाले समय में आप अच्छे से खेती कर पाएंगे। और इसकी खेती के लिए अधिक बारिश भी नुकसानदायक होती है और अधिक गर्मी भी नुकसानदायक ही होती है। तो कुल मिलाकर सामान्य मौसम में ही आप टमाटर की फसल के लिए अच्छी पैदावार ले सकते हैं, फिर चाहे वो गर्मी का मौसम हो या बरसात का हो या फिर सर्दी का मौसम हो, आप तीनों मौसम में आसानी से टमाटर की खेती कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे कि हर मौसम का बीज अलग-अलग आता है। टमाटर के पौधे को शुरुआत में अंकुरित होने के लिए 20 डिग्री के आसपास तापमान की ज़रूरत होती है। अंकुरित होने के बाद टमाटर के पौधे में 25 से 30 डिग्री तापमान पर अच्छे से विकास होता है। इसके पौधे गर्मियों में अधिकतम 38 डिग्री और सर्दियों में न्यूनतम 12 से 13 डिग्री तापमान पर भी जीवित रह सकते हैं। इसके बाद यदि टेम्परेचर में कोई ऊपर नीचे बदलाव होता है अप डाउन की ओर, तो फिर यहाँ पर आपकी टमाटर की फसल बीमार हो जाएगी, रोग ग्रसित हो जाएगी, कई तरह के वायरस इसमें लग जाएंगे। बात करें टमाटर की खेती करने के लिए उन्नतशील किस्मों का चुनाव कैसे करेंगे, तो टमाटर की उन्नतशील किस्में आप कई तरीके से मार्केट में उपलब्ध है, देसी भी है और हाइब्रिड भी है, लेकिन हर समय हर मौसम में अलग-अलग वैरायटी उपलब्ध है। आपके लिए बता दें कि ये जो हाइब्रिड की वैरायटी हम इस्तेमाल कर रहे हैं उनके नाम है कावेरी जीरो पचपन, एन वी एच बेनका। ये दो किस्मों का चुनाव तो हमने खुद से किया है, जो कि दिसंबर महीने में नर्सरी के लिए हमने डाल दिया है। तो हमारी ये जनवरी तक ये खेत में लगेगी और तब तक हमारी जनवरी के एंडिंग तक खेत में ये सेट होगी, तब तक ये सर्दियों का मौसम भी निकल चुका होगा। इसके अलावा आप यू एस चार सौ चालीस, यू एस अट्ठाईस बावन, शक्तिमान, रेड गोल्ड या Pusa hybrid, Pusa hybrid four, Avinash, Vaishali, मेनका, ऋषि आदि तरह की आप किस्मों का चुनाव कर सकते हैं जो कि हाइब्रिड और देसी दोनों तरीके से मार्केट में उपलब्ध है। हमारी जो बेस्ट वैरायटी है वो हमने अभी आपको बता दी, जिसका चुनाव हम खुद से कर रहे हैं। और इनकी वीडियोस हम आपको part one, part two, part three के हिसाब से डे बाय डे उपलब्ध भी कराएंगे। और आपके लिए बता दें कि हम जैविक तरीके से कर रहे हैं तो इसमें किसी भी तरह का रासायनिक या पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो सब कुछ आपकी आंखों के सामने बताएंगे आपके लिए जैविक खेती करना कि इसमें वाकई में फ़ायदा है या घाटे का सौदा है। बात करें अब खेत की तैयारी कैसे करनी है, तो टमाटर की खेती के लिए खेत की मिट्टी भुरभुरी और साफ सुथरी होना चाहिए। इसके लिए शुरुआत में खेत की तैयारी के वक्त खेत में मौजूद पुरानी फसलों के अवशेषों को अच्छे से उखाड़कर या नष्ट कर देना चाहिए या खेत से बाहर फेंक देना चाहिए। हम क्या करते हैं कि पुराने के जो अवशेष बचे हैं फसलों के, उनको खेत में छोड़कर ही बेस्ट डीकम्पोजर का स्प्रे कर देते हैं और एक पानी के साथ छोड़ देते हैं। तो जितने भी अवशेष हैं, खरपतवार हैं, वो सब डीकम्पोज होकर एक प्रकार से खाद बना देते हैं और मिट्टी में कार्बन की मात्रा को बढ़ा देते हैं। इसके बाद जब आप नेक्स्ट फसल करते हैं तो उसमें जैविक खेती करने में आपको काफ़ी हद तक फ़ायदा होता है, या फिर आप रासायनिक खेती करते हैं तो भी फ़ायदा होगा क्योंकि खेत में खाद की मात्रा बढ़ जाएगी। बात करें बीज की मात्रा और उपचार कैसे करना है आपके लिए, तो टमाटर की जैविक तरीके से खेती करने के लिए इसके बीजों का जैविक तरीके से उपचार किया जाना चाहिए। इसके बीजों का जैविक तरीके से उपचार करने के लिए आपको कई तरीके आने, आपके सामने कई सारे ऑप्शन हैं। जैसे कि पहला तरीका है, आप नीम के तेल से बीज को उपचारित कर सकते हैं, जो कि ऑर्गेनिक में आता है, जैविक तरीके में आता है। यदि नीम का तेल नहीं खरीदना चाहते तो गौमूत्र का इस्तेमाल करके भी आप बीज को उपचारित कर सकते हैं। और यदि आप गौमूत्र से बीज को उपचारित करेंगे तो एक बात ध्यान रखिए कि आपके बीज में किसी भी तरह की फंगस या रोग वायरस नहीं लगेगा, क्योंकि गौमूत्र एक खुद में अपने आप में एक बड़ा ब्रांड फंगिसाइड खुद से है। गौमूत्र का इस्तेमाल करने से फसलों में इंसेक्टिसाइड्स मतलब वो कीट नहीं आते, कीट पतंगे और रोग वायरस नहीं आते, फंगस नहीं लगती। तो गौमूत्र एक प्रकार से जैविक ऐसा टॉनिक है जो कि मुफ्त में आपको कई सारे लाभ दिला सकता है। इसके बाद अलावा आप ये बेस्ट डीकम्पोजर से भी बीजों को उपचारित कर सकते हैं। अब बेस्ट डीकम्पोजर क्या है आप यूट्यूब पर देख सकते हैं, भरमार पड़ी है वीडियो की।
जो कि डॉक्टर किशन चंद्र जी के माध्यम से निकाला गया है गाजियाबाद से। और इस वेस्ट डीकम्पोजर के भी कई सारे फ़ायदे हैं और इसका इस्तेमाल हम पिछले तीन महीनों से कर रहे हैं, तो हमें इसका लाभ अवश्य देखने को मिला है और इसके लाइव जो हमें फ़ायदे मिले हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और किसी को यदि वेस्ट डीकम्पोजर चाहिए तो वह कांटेक्ट कर सकता है, हम उसे उपलब्ध करा देंगे। अब बात करें कि नर्सरी में पौध तैयार कैसे करें, तो टमाटर के बीजों की रोपाई पहले नर्सरी में की जाती है और नर्सरी में इसके बीजों को क्यारियों में उगाया जाता है। क्यारियों में उगाने के दौरान क्यारियों की मिट्टी को उपचारित कर लेना चाहिए और उनमें उचित मात्रा में उर्वरक डालना चाहिए। पौधा तैयार करने के लिए शुरुआत में क्यारियों की तैयारी के वक्त उनमें लगभग 25 किलो पुरानी गोबर की खाद को डालकर उसे अच्छे से मिट्टी में मिला देना चाहिए। इसके बाद क्यारियों की मिट्टी को रोग मुक्त किया जाता है और क्यारियों को रोग मुक्त करने के लिए आप गौमूत्र से स्प्रे कर सकते हैं या फिर नीम ऑयल से स्प्रे कर सकते हैं या फिर वेस्ट डीकम्पोजर से रोग मुक्त कर सकते हैं स्प्रे करके, या फिर सूर्य ऊर्जा विधि का भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप। ये तीन चार ऐसी तकनीक है जिनसे आप ज़मीन को उपचारित कर सकते हैं। और आपके लिए यहाँ पर एक बात और ध्यान देने की बहुत ही ज़रूरी है कि गोबर की खाद यदि इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको सड़ी हुई पची हुई खाद का इस्तेमाल करना चाहिए। कम से कम छः महीने खाद का, छः महीने पुरानी खाद का इस्तेमाल करेंगे तो ठीक रहेगा। अदरवाइज़ कच्ची खाद का इस्तेमाल करोगे तो फसल नष्ट हो जाएगी, जर्मिनेशन नहीं हो पाएगा, क्योंकि गोबर जो रहता है उसमें मीथेन गैस पाई जाती है और उसमें बहुत ही गर्मी रहती है और गर्मी होने की वजह से बीज का जर्मिनेशन नहीं हो पाएगा और बीज हमारा मिट्टी में ही संद जाएगा। तो आप गोबर खाद की अपेक्षा वर्मी कंपोस्ट खाद, जो केंचुआ खाद जिसे बोला जाता है, उसका इस्तेमाल करेंगे तो भी आपको लाभ होगा, या लीप कंपोस्ट खाद का इस्तेमाल कर सकते हैं आप। तो जैसी आपको सुविधा लगे उसका इस्तेमाल करिए, लेकिन पची हुई खाद का इस्तेमाल कर सकते। रोपाई के टाइम की बात करें तो आप इसे बारह महीने में कभी भी कर सकते हैं, बस बेमौसम कर रहे हैं तो थोड़ा केयर करने की ज़रूरत है। जैसे कि अभी कोई नर्सरी डालने का सीज़न नहीं है, लेकिन दिसंबर महीने में डालोगे तो आने वाले समय में आपको फ़ायदा होगा। और आपके लिए बता दें कि जो सर्दियों का मौसम है उसमें 35 से 40 दिन में नर्सरी आराम से तैयार हो जाएगी। और यदि आप इसी नर्सरी को आप जो ट्रैप आते हैं, हमारी जो प्लेटें आती हैं प्लास्टिक फॉर्म में या डिस्पोजल गिलास में भी आप इसका जर्मिनेट करवा सकते हैं, इसको ट्रे में लगा सकते हैं। जो प्लास्टिक पॉट ट्रे आती है सीडलिंग के लिए, उसका इस्तेमाल करके भी आप बीज को लगा सकते हैं। तो उसमें आपको वर्मी कंपोस्ट या और कोकोपीट का इस्तेमाल करना पड़ेगा, जिससे जर्मिनेशन जल्दी होगा और पौध जल्दी तैयार हो जाएगी। अब बात करें खेत में पौध रोपाई का तरीका और तरीका क्या होना चाहिए, तो बता दें कि पौधे की रोपाई खेत में उचित दूरी पर मेड़ बनाकर की जाती है। मेड़ों पर रोपाई के दौरान प्रत्येक मेड़ों के बीच एक से डेढ़ फीट की दूरी होना चाहिए और मेड़ पर पेड़ों के बीच एक फीट की दूरी रखना चाहिए। इन मेड़ों को आज उच्च तकनीक के माध्यम से बेड नाम दिया है, आप बेड बना सकते हैं, या तो मेड़ नाम से समझिए या बेड नाम से समझिए, जैसा आपको समझ में आए आप समझ सकते हैं, आप वहां लगा सकते हैं। इसके अलावा कुछ किसान भाई इसे समतल भूमि में भी उगाते हैं। समतल भूमि में उगाने के दौरान इसके पौधे को क्यारियों में एक फीट के आसपास दूरी छोड़ते हुए पंक्तियों में उगाते हैं। इसके पौधों की रोपाई से पहले उन्हें राइजोबियम कल्चर से उपचारित कर लेना चाहिए, ताकि पौधों पर शुरुआत में अंकुरन के वक्त किसी भी तरह की कोई बीमारी का प्रभाव ना पड़े। और पौधों की रोपाई शाम के वक्त खेतों में करनी चाहिए, क्योंकि इस दौरान रोपाई करने पर पौधों का अंकुरन अच्छे से होता है। अब यदि आप जैविक खेती कर रहे हैं तो आप गौमूत्र से उपचारित कर सकते हैं, वेस्ट डीकम्पोजर से उपचारित कर सकते हैं, नीम ऑयल से उपचारित कर सकते हैं। तो ये सभी फंगिसाइड्स का ही इस्तेमाल करेंगे तो आप इनसे उपचारित कर सकते हैं। लेकिन अब उपचारित कैसे करना है, बता दें कि यदि आप एक एकड़ खेत में भी लगा रहे हैं तो आपको 10 लीटर पानी ले लेना है। वेस्ट डिकम्पोजर मिला रहे हैं तो आपको आधा लीटर वेस्ट डिकम्पोजर 10 लीटर पानी में डालकर और पौधे की जो जड़ें रहती है उनको उस पानी में डुबा डुबा कर आपको लगा देनी है। और यदि नीम ऑयल का इस्तेमाल कर रहे हैं तो 10 लीटर पानी और आपका बीस, पंद्रह बीस एम एल नीम ऑयल हो जाएगा। नीम ऑयल में एक बात ध्यान दीजिए कि जो नीम ऑयल का इस्तेमाल करेंगे तो उच्च गुणवत्ता या अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। और इसको समझने के लिए आपके लिए 3000 ppm वाला नीम ऑयल लाना चाहिए। मार्केट में अधिकतर हज़ार, पंद्रह सौ, सत्रह, अठारह सौ पीपीएम तक के नीम ऑयल मिलते हैं, तो आपको थोड़ा रिसर्च करना पड़ेगा। 3000 ppm वाला ऑयल आपको शुद्ध मिलेगा, प्योर तो नहीं कह सकते 100%, लेकिन 1500 ppm की अपेक्षा 90% काफ़ी अच्छा रहेगा, तो उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं।
बात करें पौधों की सिंचाई कब करें, तो भाई सर्दियों का मौसम चल रहा है तो आपको मौसम और आपकी मिट्टी और फसल को ध्यान में रखते हुए सिंचाई करना चाहिए। तो सर्दियों में तो लगभग आप जब खेत में जनवरी के मौसम में नर्सरी को रोप दोगे तो आपका 10-12 दिन में सिंचाई होना है। जैसे जैसे गर्मियों की ओर टेम्परेचर बढ़ता जाएगा, मौसम बदलेगा, आपकी टाइमिंग धीरे धीरे कम होती चली जाएगी। बात करें इसमें खरपतवार नियंत्रण की, तो भाई खरपतवार नियंत्रण दो तरीके से किए जाते हैं और यहाँ पर दो सवाल उत्पन्न हो जाते हैं। पहला जैविक तरीका और दूसरा रासायनिक तरीका। यदि आप रासायनिक खेती कर रहे हैं तो आप इसमें किसी भी रासायनिक दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो खरपतवार नहीं उगेंगे और उगाएं तो मर जाएंगे। लेकिन मैं आपके लिए बता दूं कि यहाँ पर पहली आपकी खरपतवार नियंत्रण के लिए निंदाई गुड़ाई की ज़रूरत पड़ रही है, तो आपको निंदाई गुड़ाई ही करवाना चाहिए, ना कि किसी पेस्टिसाइड से दवा का इस्तेमाल करना चाहिए। क्योंकि यहाँ जब आपकी निंदाई गुड़ाई का समय आया, लगभग आपका 20-25 दिन हो गए हैं और 2-3 सिंचाई तो आपने कर दी होगी, तो आपकी भूमि की ऊपर की जो लेयर है जिसे परत बोलते हैं, उसमें टीफ लग जाती है, तो ऊपर से सूर्य की जो अल्ट्रावायलेट किरणें गिरती है तो वह मिट्टी के अंदर नहीं जाती, तो मिट्टी में ऑक्सीजन का संवहन नहीं हो पाता और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया का भी कार्य बहुत ही डाउन हो जाता है। तो आप एक बार निंदाई गुड़ाई कर दोगे तो फायदे कई सारे हैं, खरपतवार नष्ट हो जाएंगे, साथ ही आपकी फसल में ओट जो ग्रोथ बोलते हैं वह काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। और एक खाद का स्प्रे कर दीजिए या इस्तेमाल कर दीजिए। और जैविक तरीके में तो कोई भी खरपतवार नाशी दवा नहीं आती, तो आपको निंदाई गुड़ाई करना ही पड़ेगा। साथ ही जो भी खरपतवार आएगा उसको खेत से बाहर ना निकालते हुए खेत में ही छोड़ दीजिए और वेस्ट डीकम्पोजर का स्प्रे कीजिए। वेस्ट डीकम्पोजर को पानी के साथ चलाएंगे तो जितना भी खरपतवार आपने खेत में छोड़ा है वो सारा डीकम्पोज होकर खाद में कन्वर्ट हो जाएगा। ये आपको सबसे बड़ा फायदा होगा। अब वेस्ट डीकम्पोजर कैसे प्राप्त करेंगे तो उसको हम उपलब्ध करवा सकते हैं, बस आपको हमें कांटेक्ट करना है। हमने गाजियाबाद से ही मंगवाया है ओरिजिनल वेस्ट डीकम्पोजर। और यदि आप सोच रहे हैं कि ऑनलाइन मंगवा लें ई कॉमर्स वेबसाइटों से, तो भाई बहुत सारी ऐसी कंपनी आ गई हैं जिन्होंने वेस्ट डीकम्पोजर अपनी तरीके से बनाकर मार्केट में उतार दिए हैं। तो कई कंपनियों के काम कर रहे हैं और कई कंपनियों के नहीं कर रहे, जिसमें हमारा समय बहुत बर्बाद हो जाता है। तो हमें समय की बर्बादी ना चाहते हुए अच्छा और ओरिजिनल वेस्ट डीकम्पोजर चाहिए और मैं आपसे इसका कोई चार्ज नहीं लूँगा, मुफ्त में आपको दे दूंगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, पौधों की देखभाल कैसे करेंगे। तो टमाटर के पौधों को देखभाल की ज़्यादा ज़रूरत होती है क्योंकि इसके पौधे में फल ज़मीन की सतह के पास लगते हैं, जिनके लगातार भूमि से लगे रहने पर फल खराब होने लगते हैं।
और इसीलिए पौधों की जो बंधाई की जाती है, जिसे पौधों को सहारा देना भी बोलते हैं, इसके लिए खेत में उचित दूरी पर बांस के पोल गाड़कर उन पर रस्सियों का जाल बनाकर तार टांग दिया जाता है, जिनके सहारे पौधे अपना विकास करते हैं और पैदावार भी अधिक हमें उपलब्ध करा देते हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख ही सकते हैं, आपको आइडिया लग गया होगा किस तरीके से टमाटर की फसल की जा रही है। तो ये तो हमारी पहले की है, अब जो हम फसल करेंगे वह three G four G cutting के साथ करेंगे और इसमें कुछ नई नई तकनीकें अपनाएंगे। तो जिन तकनीकों का इस्तेमाल किया जाएगा वह सब कुछ आपको बताया जाएगा। जो हमने बीज बोया है वह नर्सरी में किस तरीके से डाला है, जैविक क्या उपचार किए हैं, सब आपको साथ शेयर करेंगे। और आपको बता दें कि यहाँ पर हम जितने भी इंसेक्टिसाइड्स कीटनाशक दवा का इस्तेमाल करेंगे तो वह जैविक दवा का इस्तेमाल करेंगे। जो हाई पावर का इस्तेमाल किया जाएगा वह भी जैविक होगा। और यूरिया डीएपी खाद का इस्तेमाल ना करते हुए इनकी जगह पर हमने घर से खाद बनाया है स्वयं से, जीरो इन्वेस्टमेंट पर उसका इस्तेमाल करेंगे। यदि आप भी सीखना चाहते हैं तो हमें कमेंट करिए, हम आपको ज़रूर से ज़रूर बताएंगे उसको बताना। लास्ट में अब बात करें फलों की तोड़ाई कब और कैसे करें, तो टमाटर के फल पौध रोपाई के लगभग तीन महीने बाद पैदावार देना शुरू कर देते हैं। इसके फलों की पहली तोड़ाई के बाद दो से तीन दिन के अंतराल में फलों की बार-बार तोड़ाई करनी चाहिए। फलों की तोड़ाई करने के दौरान थोड़े कम पके फलों को भी तोड़ लेना चाहिए और फलों की तोड़ाई हमेशा शाम के मौसम में करनी चाहिए, क्योंकि इससे फल अधिक देर तक ताज़ा दिखाई देते हैं। फलों की तोड़ाई के बाद उनमें से कम और अधिक पके हुए फलों को अलग-अलग कर लेना चाहिए। कम पके फलों को दूर के बाजार में बेचने के लिए भेजना चाहिए, जबकि अधिक पके फलों को नज़दीकी बाजार में बेचने के लिए भेज देना चाहिए। तो उपयुक्त तकनीकी और जितनी भी गुणवत्ता हमने बताई है आपको, उनका इस्तेमाल करेंगे तो वाकई में आपको प्रोडक्शन काफ़ी अच्छा मिलेगा। और टमाटर एक लंबी अवधि तक चलने वाली फसल है। यदि एक महीने भी आपको मार्केट डाउन मिला तो नेक्स्ट मंथ में आपको मार्केट अच्छा मिल जाएगा। तो देखा जाए तो टमाटर की खेती करने का जो आइडिया है वो कोई भी किसी भी तरीके से घाटे का सौदा नहीं है, एक प्रकार से प्रॉफिटेबल बिजनेस है। खेती को खेती के जरिए से ना देखते हुए आप बिजनेस के तौर पर देखोगे तो वाकई में आपको फ़ायदा होगा, प्रॉफिट मिलेगा और लाखों में प्रॉफिट होगा। और यदि आप इसमें जैविक तरीके से खेती कर रहे हैं तो जो आपकी लागत आ रही है, कॉस्ट आ रही है, वह 80 से 90 परसेंट कम हो जाएगी रासायनिक खेती की अपेक्षा। तो जितना पैसा आप रासायनिक पेस्टिसाइड्स में दोगे तो एक प्रकार से वो भी तो हमारा प्रॉफिट ही है। तो सबको मिलाएंगे तो हमारा लाखों में प्रॉफिट हो जाता है एक एकड़ खेत से ही।
तो उम्मीद करते हैं अब किसान भाइयों की आपको वीडियो में दी गई जानकारी पसंद जरूर आई होगी। अब इसके अलावा आपके जो भी डाउट हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर कीजिए ताकि वह भी ऐसे खेती किसानी की जानकारी प्राप्त कर सके। और यदि आप पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए smart business plus YouTube channel को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।